हेलो स्टूडेंट, अब आज हम शुरू करते हैं पेज नंबर 80 से लखनवी अंदाज का एक्सप्लेनेशन। ठीक है, तो वो जो नवाब, वो जो लेखक है वो देख रहा था कि नवाब साहब किस नवाबी अंदाज में खीरे को खा नहीं रहे थे, बल्कि सूंघ सूंघ कर और मन में ही उनका रसास्वादन करके उन बालम खीरों को खिड़की से बाहर फेंक रहे थे। तो ठीक है, इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए हम अपना पढ़ाई को आगे बढ़ाते हैं। देखिए, नवाब साहब ने खीरों की सब फांकों को खिड़की के बाहर फेंक कर तौलिए से हाथ और होंठ पोंछ लिए और गर्व से गुलाबी आंखों से हमारी ओर देख लिया, मानो कह रहे हों, यह है खानदानी रईसों का तरीका। नवाब साहब खीरों की तैयारी और इस्तेमाल से थककर लेट गए। हम हमें तस्लीम में सिर खम कर लेना पड़ गया। यह है खानदानी तहजीब, न, नफासत और नज़ाकत। हम गौर कर रहे थे खीरा इस्तेमाल कर, करने के इस तरीके को खीरे की सुगंध और स्वाद की कल्पना से संतुष्ट होने का सूक्ष्म, नफीस या एब्स्ट्रैक्ट तरीका जरूर कहा जा सकता है, परंतु क्या ऐसे तरीके से उदर की तृप्ति भी हो सकती है? क्वेश्चन मार्क है ये। ठीक, नवाब साहब की ओर से भरे पेट के ऊंचे स्वर का डकार शब्द डकार शब्द सुनाई दिया और नवाब साहब ने हमारी ओर देखकर कह दिया, खीरा लजीज होता है लेकिन होता है शकील, नामुराद मैदा पर बोझ डाल देता है। ज्ञान चक्षु खुल गए, पहचान ये है नई कहानी के लेखक। ठीक है, खीरे की सुगंध और स्वाद की कल्पना से पेट भर जाने का डकार आ सकता है तो बिना विचार, बिना बिना विचार घटना और पात्रों के लेखक की इच्छा मात्र से नई कहानी क्यों नहीं बन सकती। देखिए, पूरे इसमें लेखक क्या कहना चाहता है। लेखक बता रहा है कि जब वो खीरे खा मतलब खा क्या रहे थे, खा ही नहीं रहे थे, वो तो नवाबी अंदाज बयां कर रहे थे। खीरों को सूंघ सूंघ कर अंतरात्मा से उनका रसास्वादन कर रहे थे। आत्मा तो ये कह रही थी कि कहीं अगर ये नवाबी अंदाज नहीं दिखाना होता तो आज इन खीरों को हमारे पेट में जाना था, लेकिन कहते ना कि हो नहीं सकता था। यहाँ तो एक चीज़ की किसी की बलि चढ़ती, खीरों की बलि चढ़ गई।
तो यही बात है कि नवाब साहब ने नवाबी अंदाज में खीरों को तैयार किया था, फेंका, और इसके बाद नवाब साहब लेखक कहते हैं कि रईस नवाब खीरों की तैयारी और इस्तेमाल से थक गए थे और थक कर लेट गए थे। हमने तस्लीम में सिर खम करना, हमने तस्लीम में सिर खम करना, सिर खम करना मतलब तस्लीम माने होता है नवाब साहब की इतनी अधिक नवाबी देखकर लेखक नतमस्तक हो गया था कि वास्तविकता में अगर नवाब हैं तो यही हैं, यही सफ़ेद पोश व्यक्ति ही सबसे बड़ा दुनिया का नवाब है। और इस श्रद्धा से लेखक का सिर झुक जाता है, सिर खम कर लेता है। उनके सम्मान में, उनकी तस्लीम में लेखक सिर खम कर लेता है, सिर झुका लेता है। ठीक है, आगे है कि क्योंकि क्यों लेखक के लिए क्यों ये सिर खम कर ले, क्योंकि सुगंध और स्वाद से नवाब साहब का पेट भर गया था। तो लेखक को भी एक बात पकड़ में आ गई, वो तो समझ, वो लेखक तो लेखक ही है, फिर एक अपना विचार समझ में आ गया कि भैया जब इतने सिर्फ स्वाद से नवाब साहब खीरों के सिर्फ मात्र स्वाद से डकार आ सकती है, तो क्या हम बिना कहानी, बिना घटनाओं, बिना पात्रों के कोई कहानी नहीं लिख सकते हैं। यही उनके एक दिमाग में एक कहानी मतलब लिखने का तरीका एक आ, मतलब कहते हैं एक नई कहानी मिल गई, नया नई बात मिल गई, नया नया आइडिया उनको मिल गया। ठीक, हम गौर कर रहे थे इस के खीरा इस्तेमाल करने के इस तरीके की सुगंध और स्वाद और उनकी संतुष्टि को। ठीक है, नवाब साहब की ओर से भरे पेट में ऊंचा डकार सुनाई दिया। यही लिए इसीलिए लेखक ने कहा है कि लेखक यही कह रहा था कि यही चीज लेखक पकड़ गया था, समझ चुका था कि कहा नई कहानी को लिखने के लिए उसे ना तो बिना विचार कोई विचार करना है किसी भी घटना का, पात्रों का, सिर्फ इच्छा मात्र से उसकी इच्छा कि हाँ आज कुछ नई कहानी लिखी जाएगी। और जैसे कि नवाब साहब ने खीरों को सिर्फ और सिर्फ एक नवाबी अंदाज में खाकर डकार ले लिया, उसी तरह से लेखक ने इच्छा मात्र से बिना कहानी, बिना पात्रों और बिना घटना के एक नई कहानी बनाने की आ, मतलब अपना विचार रखा कि क्यों नहीं बन सकती है भाई, नई कहानी भी बन सकती है। ठीक है, तो ये थे लेखक और नवाब साहब के बीच में नवाबी अंदाज का आंतरिक विश्लेषण और इस संस्कृति पे पड़े हुए प्रभाव और दुष्प्रभाव को हमने इस चैप्टर में आपको समझाया है कि ये संस्कृति के किस कैसे प्रभाव हैं और क्या दुष्प्रभाव हैं। ठीक है, तो अब हम अपना ये चैप्टर यहीं पे विराम करते हैं। बेटा बच्चों इसको अच्छे ध्यान से पढ़िएगा। बाय बेटा, टेक केयर, बाय बाय।